Radhe Radhe, जय Shri Shyam welcome to my new another cooking blog. और आज की जो रेसिपी है, ये है हमारे परफेक्ट मलाई लड्डू। बिल्कुल सॉफ्ट मुँह में घुल जाने वाले। आप देख सकते हो अंदर तक किस तरीके से इसका टेक्सचर है। बहुत ही माउथ मेल्टिंग है मतलब मुँह में डालते के साथ में ऐसे मक्खन की तरह पिघल जाते हैं ये। बहुत स्वादिष्ट हैं और सिर्फ़ दो चीज़ों के साथ में। सिर्फ़ और सिर्फ़ दो चीज़ों के साथ में। यहाँ देखिए मैंने लिया है तीन लीटर के लगभग मैंने दूध लिया है, दो लीटर मैंने इधर दूसरे बड़े वाले पतीले में डाला हुआ है और एक लीटर रखा है मैंने दूसरे पतीले में। दो लीटर जो दूध है इसका हमें फाड़ना है छेना और एक लीटर दूध है उसकी हमें बनानी है रबड़ी। तो यहाँ देखिए इसको फुल फ्लेम पे मैंने किया हुआ है और इसमें मैंने डाल दिया थोड़ा सा विनेगर, मतलब एक बड़ा चम्मच लिया मैंने विनेगर का और दो बड़े चम्मच लिए मैंने पानी के। तो इक्वल क्वांटिटी रखी है इसकी, मतलब जितना विनेगर लिया है ना उससे जस्ट डबल आपको पानी ले लेना है, ठीक है। बहुत ही हल्के हाथ से आपको इसको फाड़ना है। कई बार क्या होता है कि हम इसको ना फ्लेम तेज रहती है और हम इसको छेने को फाड़ते हैं तो जो हमारा छेना जो बनता है ना वो बिल्कुल चुई बनता है, मतलब जो लैंग्वेज में कहूँ मैं कि चिड्डा बनता है। तो इस टाइप से आप धीरे धीरे करके उसमें डालोगे, एक साथ में विनेगर पूरा नहीं डालोगे, तो विनेगर के साथ में पानी को डिज़ोल्व करके डालोगे ना तो इस तरीके से अब बहुत ही सॉफ्ट आपका छेना बनेगा। तो उस छेने को मैंने निकाल दिया है मसलिन क्लॉथ में और उस पर अच्छे से तीन चार बार मैंने पानी से उसको वॉश कर लिया ताकि जो विनेगर का रस हो वो सारा निकल जाए उसमें से। और अब मैंने उसको छलनी में डाल के छोड़ दिया है ताकि जो उसका एक्सेस वाटर है वो पूरा निकल जाए, सारा का सारा निकल जाए। इधर देखिए दूध को हमने रबड़ी बनने के लिए रखा हुआ है। ये जो हमने छेना बना के रखा हुआ है ना, ये मैंने लिया है और इसको मैंने पंद्रह से पंद्रह मिनट के लगभग तक मैंने उसमें छलनी में डाल के ही रखा ताकि जो पानी है, एक्स्ट्रा जो पानी है ना, वो सारा निकल जाए। तो ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है यहाँ पे और इस तरीके से हाथ से इसको है ना हम क्रम्बल कर लेंगे और हाथ से इसको मैश कर लेंगे, जैसे कि जो दाने हैं ना वो थोड़े से कम हो जाएं, ज़्यादा दानेदार नहीं रहे। तो ऐसा आपको लगे कि भाई आप इस इस तरीके से नहीं कर सकते हो, आपको इसमें प्रॉब्लम आ रही है, तो आप इसको डायरेक्ट क्या करोगे, मिक्सर जार में डाल के भी आप चर्न कर सकते हो कुछ सेकंड के लिए, ठीक है। अरे यहाँ देखिए, यहाँ हमारी रबड़ी बनने लग रही है और इस रबड़ी को मैंने पूरा ऑलमोस्ट कुक कर लिया है, मतलब कि जो हमारा डेढ़ लीटर एक लीटर दूध था ना वो एक पाव के लगभग दूध रह गया ना, तब तक हमें इसको अच्छे से रबड़ी बना लेना है। अभी देखिए मैंने हाथ को हाथ से इसको अच्छे से मैश कर दिया है और इसी तरीके से आप इसको कंटिन्यूस फुल फ्लेम के ऊपर आप इसको यहाँ पे भूनते रहोगे। ये देखिए आप इसको अच्छे से कुक करते रहिए, मतलब कि इसका जो ऑलमोस्ट जो दूध है ना हमें वो पूरा डिसॉल्व कर लेना है। अब इसमें डाला है मैंने हाफ कप डाली है मैंने शुगर, हाफ कप सफिशिएंट है। ज़्यादा शुगर अब अगर आपको लगे कि भाई ज़्यादा आपको और ज़्यादा मीठा चाहिए, ये पूरा पूरा प्रॉपर मीठा है। अगर आपको फिर भी और भी ज़्यादा मीठा चाहिए तो आप ज़्यादा मीठा डाल सकते हो, इससे कम चाहिए तो आप इससे कम भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे आपको ना मीठे की जो क्वांटिटी है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। इसमें मैंने कोई केसर वगैरह कुछ भी नहीं डाला है।
ये प्लेन है अभी तक, इसमें मैंने इलायची पाउडर भी नहीं डाला, सिर्फ इलायची फ्लेवर हम बना रहे हैं, तो वो लास्ट में मैं इसमें इलायची पाउडर डालूँगी। तो ये देखिए हमारा जो ऑलमोस्ट है वो दूध सारा डिज़ोल्व हो चुका है, सारा कुक हो चुका है और बिल्कुल थोड़ा बहुत दूध बच रहा है। और अब इसको लास्ट में पूरा इसको और इससे ज़्यादा हम कुक नहीं करेंगे, क्योंकि इससे ज़्यादा अगर हमने कुक किया ना तो ये मावा की फॉर्म में आ जाएगा। तो हल्का सा इसके अंदर जो दूध है इसको हम छोड़ देते हैं, क्योंकि इसको ठंडा करेंगे ना तो ये और ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो ये देखिए अभी मैंने इसको पूरा अच्छे से डिज़ोल्व कर लिया। थोड़ा बहुत नीचे नाम मात्र का कोई एक दो परसेंट इसके अंदर मिल्क है, क्योंकि अगर ज़्यादा रखेंगे ना तो फिर वो बहुत ज़्यादा लिक्विड हो जाएगा और इसको और ज़्यादा पूरा सुखा देंगे तो ये मावे की शेप में आ जाएगा। ठीक है, तो अभी देखिए मैंने इसको अच्छे से ठंडा कर रही हूँ, साइड में रख दिया मैंने। और इसको अच्छे से हाथ की हेल्प से, जैसे ये थोड़ा सा ठंडा हो जाता है ना, हाथ की हेल्प से आप इसको मैश कर सकते हो। और आपको लगे कि भाई यहाँ पे बहुत ज़्यादा दाने दाने हैं तो फिर आप इसको मिक्सी में डाल के आप एक बार इसको चर्न कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है, बहुत ही अच्छे से ये ठंडा हो चुका है, मतलब कि ये नाइन्टी परसेंट ठंडा हो चुका है, पूरा ठंडा नहीं है, नाइन्टी परसेंट ठंडा हो चुका है। अब इसको हाथ की हेल्प से इस तरीके से हम इसको लड्डू बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम इसके लड्डू बना लेंगे। ठंडा रखना है, ज़्यादा गर्म नहीं रहेगा, ज़्यादा गर्म रहा तो फिर आप इसके लड्डू नहीं बना पाओगे और ये फॉर्म में भी नहीं आएगा। ठीक है, तो यहाँ देखिए अच्छे से हम इसको हाथ से मैश कर करके हम इसके लड्डू बना रहे हैं। ठंडा होने के बाद में, ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। यहाँ सिर्फ मैंने इलायची पाउडर डाला है, इलायची पाउडर से ज़्यादा मैंने कुछ नहीं डाला है, सिर्फ इलायची पाउडर डाला है। ठीक है, तो इसी तरीके से आप सारे लड्डू बना सकते हो। देखिए, और आपको मेरी रेसिपी कैसे लग रही है और राखी पे आप क्या-क्या रेसिपीज़ बना रहे हो आ, मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। आपने त्यौहार की शुरुआत कर ली है क्या? त्यौहार पे आप कौन-कौन सी रेसिपीज़ बना रहे हो और मेरी रेसिपीज़ में से आपने कौन-कौन सी रेसिपी बनाई है मुझे वो भी कमेंट्स में बताइए, ताकि मुझे भी लगे कि भाई आप लोगों ने कौन-कौन सी रेसिपी बनाई है। तो यहाँ मैंने जो हमारे कप आते हैं इसके अंदर मैंने लड्डू रख दिए हैं। थोड़ा सा मैंने येलो कलर रखा हुआ था पानी के साथ में डिज़ोल्व करके, तो थोड़ा सा हम इसकी जो कहते हैं ना कि मेकअप कर देते हैं हमारे लड्डुओं का, ताकि सुंदर दिखने में सुंदर लगे। ऊपर मैंने येलो कलर की थोड़ी थोड़ी सी डॉट डॉट लगा दी है और इसके ऊपर मैं पिस्ता से इसको गार्निश कर रही हूँ। और बहुत टेस्टी बने हुए हैं, लुक वाइज बहुत टेम्पटिंग है, बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग है। तो इसी तरीके से आप बनाइए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि भाई आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी और आप मेरी रेसिपीज़ में से कौन-कौन सी रेसिपी बना रहे हो। प्रॉपर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। ये देखिए हमारे तीन लीटर दूध के साथ में हमारे इतने ये लड्डू बने हैं। इक्के दुक्के दो लड्डू मैंने अलग से निकाल दिए हैं, भोग के लिए निकाल दिए थे, तो काउंट कर सकते हो ये कितने लड्डू बने हैं। बहुत ही माउथ मेल्टिंग है और आप बनाइए एक बार इस राखी पे ये रेसिपी ज़रूर बनाइए। Thank you so much.